दोस्तों नमस्कार, Dahman Gk Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम साइंस मैथ की कट ऑफ, क्या कट ऑफ रह सकती है, साइंस मैथ थर्ड ग्रेड जो है REET Mains Exam की साइंस मैथ की कट ऑफ क्या रहने की संभावना है, वो देखने का प्रयास हम करते हैं। चलो तो दोस्तों इसमें क्या है कि ओबीसी, ओबीसी के अंदर जो ओबीसी कैटेगरी है उसमें हम मान के चल रहे हैं कि 90 से 95 क्वेश्चन, 90 से 95 क्वेश्चन यदि किसी कैंडिडेट के सही हो रहे हैं नेगेटिव मार्किंग के बाद, कटने के बाद, तो उसका मतलब सिलेक्शन होने की पूरी संभावना यहाँ पर है। ईडब्ल्यूएस में 86 से 88 के बीच में जिसके क्वेश्चन सही हो रहे हैं उसका भी सिलेक्शन यहाँ पर आपको होता नज़र आ रहा है और सिलेक्शन यहाँ पर हो जाना चाहिए। एससी है, एससी कैंडिडेट में 82 से 84, एससी जो कैंडिडेट है उनकी एटी से 82 से 84 के लगभग, लगभग मान के चलना दोस्तों, आप ये लगभग मान के चलना है, लगभग कट ऑफ रहने की संभावना है कि 82 से 84 क्वेश्चन जो है आपके यहाँ पर माइनस मार्किंग के बाद बचने चाहिए। एसटी में दोस्तों, एसटी में 78 से 80, 78 से 80 के बीच में, यानी कि बहत्तर से अस्सी, सॉरी अठहत्तर से 80 के बीच के जो क्वेश्चन आपके वो सही होने चाहिए, ये इसकी कट ऑफ रहने की पूरी संभावना है। और दोस्तों जनरल में, जनरल में 95 से 100 के बीच में कट ऑफ रहने की यहाँ पर संभावना आपको। और दोस्तों आपकी REET की जो एग्ज़ाम है वो हो चुकी है, अभी तनाव लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, जो भी हो गया वो अच्छा हुआ है, ये मान के चलो आप। अब आगे की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए आपको, आगे जो भी एग्ज़ाम है उसकी आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। और जो भी होगा वो बोर्ड के द्वारा होगा, जो भी कट ऑफ होगी पहले इसकी आंसर की आ जाती है, आंसर की के बाद में कट ऑफ आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, तो उस समय आपको अपना पूरा एकदम कन्फर्म हमें पता चल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, खाओ पियो मस्त रहो और आगे की तैयारी शुरू करो, पढ़ो।